नमस्कार दोस्तों, बात मुलाकात के इस खास एपिसोड में हम फिर से लेके आए हैं एक विशेष वार्ता। फादर्स डे पे स्पेशली ये प्रोग्राम समर्पित है एक ऐसे पिता को, अ प्राउड फादर, जिनके चार बच्चे हैं और चारों अलग अलग विधाओं में सिद्धहस्त हैं, काफ़ी मशहूर हैं, मकबूल हैं। तो हम मिलते हैं एक ऐसे पिता से और जानते हैं कि एक पिता के तौर पे अपनी जीवन यात्रा को वो कैसा महसूस करते हैं और वो सिर्फ एक सफल पिता ही नहीं हैं, वो फिलॉसफी के प्रोफेसर रहे हैं, वो एक शिक्षाविद हैं, साहित्यकार हैं और इसके अलावा बहुत सारी सांस्कृतिक और सामाजिक गतिविधियों में संलग्न रहते हैं। मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर प्रमोद कुमार जी की, जो बिहार यूनिवर्सिटी में फ़िलासफ़ी के हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे। अभी वो रिटायर्ड हुए हैं, अवकाश ग्रहण किया है उन्होंने, और उनके चारों बच्चों के बारे में इस एपिसोड में जिक्र होगा। और फिलहाल पहले उनसे ये बात होगी कि एक पिता के रूप में उनका सफ़र अब तक क्या और कैसा रहा है और फादर्स डे पे एक पिता के रूप में वो अपनी तरफ से दुनिया के सारे पिताओं को क्या मैसेज देना चाहते हैं।
इन्होंने पूछा है एक पिता के रूप में मेरी कैसी भूमिका रही है। तो एक पिता के रूप में शुरू से ही, जब मेरे बच्चे सब छोटे थे, चारों बच्चे छोटे छोटे थे, तो मेरा एक ही मेरी मंशा होती थी कि हमारे बच्चे कितने प्रसन्न हैं और प्रसन्न रहें। चूँकि एक दार्शनिक के तौर पर भी जब हम अपने जीवन पर विचार करते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि जीवन में सबसे बड़ी जो चीज़ है, सबसे बेसिक जो चीज़ है, वो प्रसन्नता और शांति है। तो मैंने अपने बच्चों को कभी भी करियर का जो एक चूहा दौड़ होती है, उसमें मैंने इनको ज़्यादा उन्मुख नहीं किया, बल्कि हमने इनको इस बात के लिए हमेशा प्रेरित किया कि जीवन की जो बेसिक चीज़ें हैं, जीवन को एक बड़े परिप्रेक्ष्य में लिया। जीवन का मतलब ये नहीं होता है कि बस हम एक नौकरी प्राप्त कर लें और एक जीवन को भरपूर जीना, ये मुख्य बात है। और इसके लिए ये ज़रूरी है कि बचपन बच्चों का अच्छा बीते, ऐसा बीते कि एक अच्छी बुनियाद बने और आगे वो एक सफल, सिर्फ सांसारिक सफलता ही नहीं बल्कि जीवन की सफलता वो हासिल करे। तो इस रूप में मैं सभी जो भी लोग हैं, जो लोग बच्चों पर, बच्चों की प्रसन्नता को प्राथमिकता नहीं देते हैं, बल्कि उनको लगता है कि मेरा बच्चा पढ़ लिख के कुछ बन जाए, बड़ा से बड़ा आदमी बन जाए, आईएएस बन जाए, डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, ये अच्छी बात है, ये बनना कोई बुरी बात, बनना मैं कोई हम, बनने से हमको कोई परहेज़ नहीं है, लेकिन यदि आपने बेसिक चीज़ों का विकास नहीं किया बचपन में, एक फादर के रूप में, जो बचपन में बच्चों का सबसे निकट का व्यक्ति होता है, आपने उसके अंदर, उसके व्यक्तित्व के विकास को आपने यदि के प्रति आप सहयोगी नहीं रहे, शिक्षा के नाम पर आजकल मैं देखता हूँ कि अनेक तरह की विकृतियाँ भी व्याप्त हो गई हैं स्कूलों में, कॉलेजों में। तो एक अच्छी फॉर्मल शिक्षा ज़रूर मिले, लेकिन साथ ही साथ जीवन के बेसिक चीज़ों की भी शिक्षा मिलनी चाहिए। एक पिता के रूप में मैं यही कहूँगा।
जी, बहुत शुक्रिया। दर्शकों, आपने सुना कि एक पिता के रूप में अपनी भूमिका को कितने अच्छे तरीके से उन्होंने व्याख्यायित किया है और जो एक आम भारतीय परिवेश में एक जो सामाजिक ढांचा है हमारे यहाँ, एक ताना बाना है, जिस तरह से माता पिता अपने बच्चों को लेकर बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो जाते हैं, बहुत अलग तरह की उम्मीदें करने लगते हैं, उस एक पारंपरिक ढांचे से थोड़ा सा अलग होते हुए बहुत ही कलात्मक तरीके से इन्होंने अपने बच्चों के कैरियर को, उनके जीवन को दिशा दी है। मैं बात कर रही हूँ सुप्रसिद्ध भोजपुरी और हिंदी गायिका देवी के पिताजी से, प्रमोद कुमार जी से। आ, देवी को आप सब जानते हैं और देवी के कैरियर और एक जो देवी की सफलता है उसमें कहीं ना कहीं उसके पिता का बड़ा सहयोग है और ये बड़े गर्व की बात है कि एक पिता के रूप में इन्होंने अपनी बिटिया को एक ऊंचा आसमान दिया, उसको उड़ने की दिशा दी और ये बताया कि तुम कहीं से भी सपने देख सकती हो, अपने सपनों को पूरा कर सकती हो। पूरे वक्त ये उसके साथ बने रहे। तो बिहार की एक आम उच्च मध्यम वर्गीय परिवेश में जबकि लड़कियों के सपनों को हमेशा कुतरा जाता है, उन्हें समझाया जाता है कि तुम एक लिमिटेशंस में रहो, तो वहाँ बियॉन्ड लिमिटेशन इन्होंने अपनी बेटी को संगीत के क्षेत्र में बढ़ने की जो एक सहूलियत दी और जो उसमें सहयोग किया और जिसकी वजह से आज वो इतनी चर्चित हैं और निश्चित तौर पे प्रमोद जी भी काफ़ी गर्व महसूस करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये सब कुछ उस एक परवरिश और एक समझदार पिता की सोच का परिणाम है। आ, इनके चार बच्चे हैं। मैं आपको बता दूं कि देवी इनकी बिटिया हैं और उसके बाद में नीति है। नीति भी बहुत अच्छी शास्त्रीय संगीत और गीत की समझ रखती हैं, बहुत अच्छी गायिका हैं। नेहा है, एक बहुत चंचल अच्छी एक आर्टिस्ट है, वो एक बहुत अच्छी कलाकार है, बड़ी सहृदय लड़की है। और इनके सबसे छोटे पुत्र राज घोसवारे सागो नाखा, वो एक बहुत ही विलक्षण प्रतिभा के धनी इंसान है। हम आगे कभी उनका भी एक इंटरव्यू देखेंगे कि एक बहुत छोटी सी उम्र में उन्होंने ढेर सारी जो कहा जाता है कि तकनीकी और बाकी तरह के क्षेत्रों में महारत से हासिल की है, वो सब कुछ कर सकते हैं, जैक ऑफ ऑल है। तो इस तरह के इतने प्रतिभाशाली बच्चों के पिता होना और उनको एक बहुत अलग तरीके से परवरिश देना, जहाँ तक मैं समझती हूँ कि प्रमोद जी और उनकी पत्नी सावित्री देवी दोनों व्याख्याता रहे हैं, सरकारी पदों पे रहे हैं, लेकिन उन्होंने कभी अपने बच्चों को ये बंदिश नहीं दिया कि तुम्हें एक आम सरकारी नौकरी की ज़रूरत है या तुम्हें किसी ख़ास नौकरी की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि तुम जो करना चाहते हो वो करो। तो ये बहुत बड़ी बात थी और इसके लिए हमें सैल्यूट करना चाहिए और हमें सोचना चाहिए कि हम भी अपने अंदर ऐसी सोच को डेवलप करें। प्रमोद जी ने अपने बच्चों के लिए एक देवी म्यूजिक आश्रम की स्थापना की है ऋषिकेश में। ये एक साहित्य, कला और संगीत का ऐसा समागम है जहाँ पे आकर आपको लगेगा कि मैं एक ऐसी बेहतरीन जगह पे हूँ जहाँ इन सारी चीज़ों को एक साथ देख महसूस कर सकते हैं। तो सर, मेरा सवाल ये है कि देवी म्यूजिक आश्रम की परिकल्पना कैसे और किस उद्देश्य से हुई, क्या आपके मन में आया?
बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं जो हैं वो अपने आप धीरे धीरे विकसित होती जाती हैं। तो मेरी जो सोच रही है उसी सोच के अनु अनुरूप ये देवी म्यूजिक आश्रम भी विकसित हो गया। और एक्चुअली हम मैं चाहता था कि एक ऐसी जगह हो जहाँ मनुष्य के जितने भी एस्पेक्ट हैं। एक बात मैं पहले ही बता दूँ, जैसे अभी हमारी रंजीता जी ने कहा कि मैंने कभी अपने बच्चों को इस दौड़ में, उस चूहा दौड़ में हमने इन लोगों को नहीं लगाया कि तुमको ये बनना है वो बनना है। तो इसका कारण ये है, मैं ये कहता था कि सबसे बड़ा पद और सबसे बड़ी उपलब्धि तो तुमने जन्म के साथ ही प्राप्त कर लिया। तुम आदमी के रूप में जन्म लिए, इससे बड़ा कोई पद हो ही नहीं सकता है। और तुम यदि एक अच्छा इंसान बन जाते हो तो वो तुम्हारे जीवन की सार्थकता हो जाएगी। तो सबसे बड़ा पद तो तुमने पहले ही प्राप्त कर लिया है कि तुम मनुष्य बने। इतने सारे क्रिएचर्स हैं और उतने क्रिएचर्स के बीच में हम आदमी के रूप में जन्म लिए हैं, तो अब इससे बड़ा पद क्या होगा। और उसके बाद से जब आदमी या कोई भी प्राणी जन्म लेता है तो उसकी प्रसन्नता, उसकी स्वतंत्रता, ये सारी चीज़ें मायने रखती है। लेकिन चूँकि हम लोग एक सामाजिक जीवन जीते हैं तो सामाजिक रूप से भी शिक्षा की ज़रूरत है। मैं उससे कहीं अलग नहीं हो रहा हूँ, उसको भी मैं सम, उसके प्रति भी मेरा आदर है।
लेकिन पता नहीं को मैंने हमेशा प्राथमिकता दी बच्चों की प्रसन्नता की। और जीवन की सार्थकता मैं समझता हूँ मनुष्य के बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। सबसे पहले कि वो एक प्राणी है, उसका दूसरा एस्पेक्ट है कि उसमें अंदर रैशनैलिटी है, तीसरा एस्पेक्ट है उसका मोरल एस्पेक्ट है, उसके अंदर मोरालिटी है। अगला एक और एस्पेक्ट है कि उसके अंदर एस्थेटिक सेंस है, सौंदर्य के प्रति चेतना है, उसके अंदर स्पिरिचुअलिटी है, उसके अंदर ये सारी चीज़ें भी हैं। तो व्यक्तित्व का विकास पूर्ण रूप से तभी होगा जब इन सारे पक्षों का विकास होगा। यदि कोई मनुष्य बौद्धिक रूप से विकसित हो और नैतिक रूप से वो बहुत गिरा हुआ हो तो उसको आप पूरा नहीं, पूर्ण नहीं मान सकते हैं। मैंने सुना था, अनेक मैंने सुना है कि बहुत सारे बड़े-बड़े पदों के लोग आत्महत्या कर लेते हैं। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उनकी पूर्णता में कमी है, वो उनकी अधूरी है, उनकी सारी शिक्षा दीक्षा सब कुछ अधूरी है। इतने बड़े पद पर जाकर भी जो आत्महत्या कर ले, तो मैं चाहता हूँ कि यह जो आश्रम है ये देवी के नाम पर है, चूँकि मेरी बेटी देवी काफ़ी प्रसिद्ध रही है संगीत के क्षेत्र में। और यह भी मैं आपको बता दूं कि संगीत के क्षेत्र में भी उसका स्वतः वो विकसित हो गई, स्वतः ही उसका करियर बन गया। गाना उसकी प्रसन्नता थी, तो हमारी तरफ से हाँ हमने उसकी प्रसन्नता को ऑनर किया और उसको प्रसन्न रहने के लिए।
और आपने उसे प्रसन्न रहने दिया। जी।
हालांकि बिहार एक ऐसी जगह है जहाँ लड़कियों को गाना नाचना, उसको नाच गान के रूप में लोग उसको थोड़ा हेय नज़र से भी देखते हैं, लड़कियों को मंच पर नाचना गाना।
जी, अच्छा, हाँ, इस तरह के शौक पर बहुत पाबंदियाँ होती हैं।
लेकिन मैं मानता हूँ कि नाचना और गाना ये तो बहुत बड़ा हुनर है,
जी।
यह एक हुनर है, सब कोई नहीं नाच सकता है, सब कोई नहीं गा सकता है। और यदि आप एक दूसरे दृष्टिकोण से देखें तो हमारी सरस्वती जी जो हैं उनके हाथ में भी वीणा है। हमारे देवी देवताओं में कृष्ण भगवान जो है वो भी बांसुरी बजाते थे। शंकर भगवान को नृत्य का सम्राट माना जाता है। तो हमारे देवी देवता भी नाचते थे, गाते थे। तो ये नाचना गाना है ये कैसे हो सकता है?
बिल्कुल।
तो हमने उसके रास्ते में कभी कोई अड़चन नहीं डाला, बल्कि हमने उसको जो उसका रिक्वायरमेंट्स था उसको हमने पूरा किया।
उत्साहित किया।
और यही बात सारे बच्चों के साथ हमने किया। राज भी जो मेरा लड़का है, और हर आदमी का एप्टीट्यूड भी अलग-अलग होता है।
जी। हम्म, हम्म।
आदमी एक अलग अलग एप्टीट्यूड लेकर जन्म लेता है तो जो भी एप्टीट्यूड लेकर मेरा बच्चा पैदा हुआ है और वो काम यदि वो कर रहा है तो मैं उसमें सपोर्ट करता रहा। और यह सपोर्ट करते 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 वो एक काफ़ी अच्छे रूप में उसका परिणाम सामने आया। सभी अपने क्षेत्र में एक एक बड़े, बड़ा नाम बन गए।
खास जगह पर पहुँचे।
हालाँकि हमने नाम बनाना नहीं चाहता, लेकिन वो अपने स्वतः ही एक बड़ा नाम बन गए। तो इसी और मैं चाहता हूँ कि देवी म्यूजिक आश्रम भी ऐसा नहीं कि मेरे बच्चों के लिए ही है, ये सबके लिए है। कोई भी आकर यहाँ अपने व्यक्तित्व का, अपने जीवन का सर्वांगीण विकास की दिशा उसको मिल सकती है यहाँ पर।
कर सकता है। तो अभी आपने सुना कि देवी म्यूज़िक आश्रम में कोई भी आकर अपना सर्वांगीण विकास कर सकता है। ये एक बहुत अच्छी सोच है और ये एक बहुत ही बेहतर और अच्छे शिक्षक की ही सोच हो सकती है। आ, सर मैं ये जानना चाहूँगी कि जिस वक्त देवी अपने संगीत सफ़र की शुरुआत कर रही थी और चूँकि बिहार जैसे परिवेश में थी, तो क्या एक पिता होने के नाते आपको ऐसा लगा कि कुछ बाधाएँ हैं, कुछ इस तरह के सामाजिक दबाव हैं जो शायद कभी आपको क्या थोड़ा विचलन महसूस हुआ, या आपको क्या लगता है कि वहाँ और पिता जो अपनी बेटियों को इस क्षेत्र में आगे लाना चाहते हैं उन्हें कोई इस तरह के दबाव झेलने पड़ते हैं?
दबाव तो झेलने पड़ते हैं यदि माता पिता थोड़ी मजबूत इच्छा शक्ति के ना हो, बौद्धिक रूप से प्रखर ना हो, तो वो सामाजिक बातों में बह जा सकते हैं।
ना।
जनरली लोग बह जाते हैं, उनको लगता है, मैंने तो देखा है कि बच्ची जब थोड़ी सी बड़ी हुई, बचपन में खूब अच्छी टैलेंटेड डांसर थी, डांस करती थी, मंच पर जाती थी। अब थोड़े दिन के बाद अचानक उसके फादर उसको बोलते हैं कि नहीं, अब तुम मंच पर नहीं जाओगी, कारण सिर्फ ये है कि अब तुम बड़ी हो गई हो।
नहीं।
तो ये मुझे कुछ अजीब सा लगा। समाज हमसे जमान, एक फिल्म हमने देखी तो उसमें एक डायलॉग था कि हमसे जमाना है, जमाने से हम नहीं।
हाँ।
तो इतनी मेरी इतनी मजबूत मेरा विचार हमेशा रहा है कि हम, हमारी प्राथमिकता हमेशा रहेगी, हम जो चाहेंगे वो करेंगे। समाज हमें, हाँ, हम एंटी सोशल नहीं होंगे, लेकिन अपनी मर्यादा के बीच, अपनी सम, अपनी स्वतंत्रता के बीच हम जो चाहते हैं, जो हमारे समझ से अच्छा है वही हम करेंगे। समाज हमको हिला नहीं सकता है।
ये बहुत अच्छी बात है कि हम अपनी समझ के हिसाब से ही करेंगे और समाज हमें हिला नहीं सकता है। बिल्कुल यही दृढ़ता, यही निश्चय एक पिता के अंदर या किसी भी अभिभावक के अंदर होना चाहिए और तभी उसके बच्चे वो कर पाते हैं जो वो करना चाहते हैं। आ, मेरा एक प्रश्न ये भी है कि भारतीय आश्रम व्यवस्था में आज ग्लोबल परिवेश में आश्रम की जो एक आश्रम का कंसेप्ट है वो कई तरह के मिथक गढ़ रहा है। तो प्रकृति, कला, साहित्य और समाज में अपने गहरे सरोकारों के चलते आप इस मिशन को किस ओर ले जाना चाहेंगे?
मुझे लगता है कि शायद चूँकि आश्रम आजकल बहुत बदनाम भी हो रहे हैं, पता नहीं मिथक का आपका सेंस क्या है,
आ, मेरा यही सेंस है कि वो जो दिखता है बिल्कुल वो वो नहीं, हाँ बिल्कुल वैसा नहीं होता है, कुछ छद्म उसमें रहता है।
वो होता वो होता नहीं है। आज भी आज भी भारत में बहुत सारे जो धर्म गुरु हैं और उनके जो आश्रम हैं, जब बहुत सारे तो गुरु धर्म जेल में पड़े हुए हैं, उनको आजीवन कारावास हो, हो चुकी है बहुत तरह के। और जैसा देख अंदर में देखा जाता है आश्रम में तो तमाम तरह के विकृतियां हैं, लेकिन विकृतियों का मतलब ये नहीं होता है कि वो कॉन्सेप्ट खराब है, व्यक्ति खराब होता है, गुरु खराब हो सकता है, लेकिन गुरु और शिष्य, शिक्षक और छात्र का जो संबंध है ये तो बड़ा ही आवश्यक एक संबंध है। तो इसको तो ये तो प्राचीन काल से चला आ रहा है, अभी भी है, अभी भी कोई मॉडर्न टाइम में भी जब स्कूल में और कॉलेज में जब आदमी जाता है उच्च शिक्षा के लिए, यूनिवर्सिटी में जाता है, तो वह भी तो उसी परंपरा का निर्वहन कर रहा है। तो आश्रम व्यवस्था भी एक प्राचीन व्यवस्था है और उसकी कुछ एक अलग खासियत है और वो यदि मेंटेन रहता है अभी भी उस उसके अनुसार। आश्रम व्यवस्था पहले हुआ करती थी जहाँ गुरु और शिष्य प्राकृतिक वातावरण में रहते थे और ज्ञान की प्राप्ति करते थे गुरु के, और गुरु भी पिता तुल्य होते थे जो अपने शिष्यों पर के हित के लिए तमाम तरह के वो करते थे, उसका इंतजाम करते थे। तो ये जो गुरु शिष्य की परंपरा में ही आश्रम व्यवस्था भी है। तो आश्रम को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, बल्कि उसको तो अभी हाल तक आप अभी तक आपने सुना होगा महात्मा गांधी जी का साबरमती आश्रम, विनोबा भावे का वर्धा में आश्रम था, फिर और भी लोगों के बड़े बड़े आश्रम हैं, महर्षि महेश योगी के हैं, ओशो के आश्रम हैं, या फिर अभी तो राजनेताओं के भी आश्रम होने लगे, चंद्रशेखर जी के भी आश्रम था, भोटसी में आश्रम था। तो आश्रम का कॉन्सेप्ट कोई उसमें कोई कहीं दोष नहीं है। अब उसके भीतर में कुरीतियाँ आ जाए, भीतर में कोई विकृति हो जाए, तो वो तो व्यक्ति विशेष का मामला है। उसमें आश्रम की जो का जो सिस्टम है सिस्टम में, सिस्टम ख़राब नहीं है, व्यक्ति ख़राब हो सकता है। और जहाँ तक ग्लोबलाइजेशन की बात है तो ये तो अच्छी बात है कि आज ग्लोबलाइजेशन हो गया है, टेक्नोलॉजी के कारण ग्लोबलाइजेशन है तो हर चीज़ों को बहुत आसानी से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के विकास के कारण उसका जो प्लेटफॉर्म है अचानक बड़ा रूप ले सकता है। तो ग्लोबलाइजेशन यदि हमारी भी किसी चीज़ का ग्लोबलाइजेशन हो रहा है तो इसमें तो कोई बुराई नहीं है, ये तो अच्छी बात है कि उसका प्रचार प्रसार पूरी दुनिया में हो जाए, है? तो इसलिए ग्लोबलाइजेशन के साथ भी हमारा कोई गति, कोई गतिरोध नहीं है, कोई व्याघात नहीं है। और आश्रम की जो व्यवस्था है उसके साथ भी हमारा कोई व्याघात नहीं है। हाँ, आश्रम के साथ बहुत सारी घटनाएँ होती हैं, वो, वो तो होती रहेंगी, वो तो मनुष्य मात्र की कमियाँ हैं, कमजोरी है, जो कि शुरू से होता रहा है, आगे भी होता रहेगा।
आ, जैसा कि इन्होंने बताया कि आश्रम को लेकर सिर्फ वो चीज़ें नहीं हैं जिनके लिए आश्रम को लेकर शंकाओं की नज़र से देखा जाता है। और आप ऋषिकेश में देवी म्यूजिक आश्रम जब भी किसी गूगल पे सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन व्यवस्था है। और मैं जहाँ तक देख पाई हूँ यहाँ आकर, मैंने ये देखा है कि लगभग विदेशों के बहुत सारे स्कॉलर जो म्यूज़िक से रिलेटेड हैं वो यहाँ आकर अपनी संगीत साधना करते हैं। बाकायदा यहाँ काफ़ी कंसर्ट्स होते हैं। आ, मतलब एक जो वैश्विक तरीके से संगीत का आदान प्रदान यहाँ होता है, तो सच में ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है, एक नया विज़न है। और प्रमोद जी की ये परिकल्पना है जिसमें उनके बच्चों ने उनका भरपूर सहयोग किया है। और ये शायद सिर्फ इसलिए हो गया है, इतनी स्ट्रांग बॉन्डिंग इसलिए हो पाई है कि वो एक ऐसे पिता के रूप में रहे जो सिर्फ एक शासक नहीं रहे, एक दोस्त बन के रहे। आ, जहाँ तक प्रमोद जी की बात है, दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर होने के साथ साथ वो एक बहुत अच्छे थिंकर, विचारक हैं और साहित्यकार भी हैं। कई उन्होंने गीत लिखे हैं जिसको उनकी पुत्री ने स्वर दिया है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि रिटायरमेंट के बाद, अवकाश के बाद, क्या आप अपने साहित्यिक कर्म क्षेत्र में भी कुछ इजाफा करना चाहेंगे, कुछ और लिखने पढ़ने की योजना है, आगे के भविष्य के लिए आपने भी क्या तय किया है?
लेखन में मेरी रुचि है और जब भी मैं महसूस करूँगा या करता हूँ कि कुछ लिखने लायक बात है, कोई मुद्दा हमें दिखाई देता है कि इस पर लिखना चाहिए, तो मैं पहले भी लिखता रहा हूँ और आगे भी मैं लिखता रहूँगा। मैं एक जागरूक नागरिक के रूप में भी हूँ और संजोग एक अच्छी बात है मेरे लिए कि मैं जो लिखता हूँ लोग उसको अच्छा पसंद करते हैं, तो लेखन का कार्य मैं करता रहूँगा।
सब काम मैं वैसे ही करता रहूँगा। एक बार रिटायर्ड मैं कर चुका हूँ।
अब आपके पास पूरा समय है कि आप अपने हर एक शौक को पूरा वक्त दे सकते हैं।
<laughs> और मैं अपनी उम्र पर कभी ध्यान ही नहीं देता।
जी।
एक आदमी ने हमसे पूछा कि आपकी उम्र तो बहुत हो गई, लेकिन आप तो मैंने कहा नहीं, मेरी मेरी उम्र बहुत कहाँ है, मेरी उम्र तो एक दिन है केवल, और एक दिन से ज़्यादा मैं कभी होता ही नहीं हूँ, क्योंकि हर दिन मेरे लिए नया होता है।
हम्म।
सुबह में मैं जन्म लेता हूँ और रात के बाद दूसरा दिन मेरा नया जन्म हो जाता है। हर दिन मैं जन्म लेता हूँ, इसलिए मैं हमेशा एक दिन का हूँ। तो इस मानसिकता के कारण मैं हमेशा सक्रिय रहूँगा।
अच्छा, लेखन में क्या लिखना आपको सबसे सहज लगता है? जो एक होता है कि आप क्या बहुत सहजता से और बहुत मन से किस विधा में लिखते हैं, क्या लिखना, जैसे कि गीत, गज़ल, कहानियाँ या फिर कोई यात्रा वृत्तांत, डायरी, मतलब आप क्या लिखना ज़्यादा पसंद करते हैं?
कविता तो मेरी बहुत प्राथमिकता नहीं है लिखने की। गीत मैं इसलिए लिखने लगा गीत, लेकिन हाँ मैं कविता पहले स्टूडेंट लाइफ में मैं लिखा करता था।
जी।
हमको लगता है कि स्टूडेंट लाइफ में भावातिरेक होता है और भावातिरेक को व्यक्त करने की सबसे अच्छी विधा कविता को ही मैं मानता हूँ। तो बचपन में मैं उसी भावातिरेक में मैं लिखता था
हम्म।
और कवित्व भी था मेरे अंदर। और बाद में एक ज़रूरत भी हो गई मेरी, क्योंकि देवी को अच्छे गाने की ज़रूरत होती थी और अच्छे गाने मिलते नहीं थे, कहीं कहीं से कुछ मिलता भी था तो एक आध लाइन उसका अच्छा होता था, बाद में फिर सब गड़बड़ सड़बड़ होता था।
ज़रूर।
तो मैं उस एक लाइन को तो लेता था, उस राइटर का नाम उसी का रखता था, लेकिन बाकी सारी चीज़ें मैं बदल देता था, मैं लिख देता था उस गाने को। और कोई कुछ गाने मैंने पूरा भी लिखे, क्योंकि देवी एक गायिका के लिए गीत की ज़रूरत होती है, तो उसके कारण मैं गीत वगैरह लिखा। लेकिन मेरी अपनी रुचि जो है सो कहानी, गद्य साहित्य में ज़्यादा है।
जी।
मैं कहानियाँ लिखता था बचपन में, मैं लिखना भी चाहता था।
एक शॉर्ट फिल्म भी आपने अपनी कहानी पे बनाई है।
हाँ, एक शॉर्ट फिल्म भी, एक बड़ी फिल्म भी हमने बनाई जिसका स्क्रिप्ट और स्टोरी मेरा था, जलसा घर की देवी।
जी। हाँ जी जी जी। जलसा घर की देवी।
यदि आप यूट्यूब पर जाएंगे जलसा घर की देवी, तो वो आप मेरी उस फिल्म को देख सकते हैं, जिसमें मैंने, मेरा स्क्रिप्ट है, मेरा डायलॉग है और कुछ कहानियाँ भी मैंने लिखी हैं। और गद्य में भी मेरी रुचि है, लेख में मेरी रुचि है, यात्रा रिपोर्ट, रिपोर्ताज, उसमें भी मेरी रुचि है।
अच्छा जी।
तो गद्य में मैं, मैं आजकल मेरी जो गति है वो गद्य में ज़्यादा है।
ओ। अच्छा, आपको घूमने का भी काफ़ी शौक है, आप देश विदेश बहुत यात्राएं करते हैं, तो घूमने वाली जगहों में आप कैसी जगह जाना पसंद करते हैं?
देखिए मेरे को दो चीज़ अच्छा लगता है, नेचर और कल्चर। तो मैं जहाँ भी जाता हूँ, पहली बात तो मैं नेचर को देखता हूँ और दूसरा चीज़ कल्चर को वहाँ का देखता हूँ।
हम्म।
और कल्चर को देखना हो, नेचर को देखना हो तो आपको घूमना पड़ेगा ही।
जी।
जब आप घूमते हैं तो विभिन्न, अब जब रेगिस्तान यदि आप देखना चाहते हैं और आपका जन्म किसी मैदानी जगह में हुआ है तो बिना रेगिस्तान में गए, यदि आप भारत में हैं तो बिना राजस्थान गए आप रेगिस्तान नहीं देख सकते, उसकी क्या सुंदरता है, पहाड़ों की क्या सुंदरता है, उसके लिए वहाँ जाना पड़ेगा।
आप नहीं।
उसी तरह से किस क्षेत्र का कल्चर क्या है,
जी।
महाराष्ट्र का क्या कल्चर है, महाराष्ट्र के क्या पहनावे हैं, उनके रीति रिवाज क्या है, हर तो हर क्षेत्र का एक कुछ खासियत होती है। हर थोड़ी दूर के बाद भाषा का भी खासियत होती है, भाषा भी बदल जाता है। तो इन सारी चीज़ों में जो कल्चर के अंतर्गत आता है, कल्चर और नेचर, इन दो चीज़ों के लिए मैं घूमता रहता हूँ, चाहे जितनी दूर जा सकूँ, मेरी इच्छा है कि मैक्सिमम दूर तक जाऊँ।
तो आपने सुना कि अ, उनकी व्यक्तिगत पसंद किस तरीके की है और जीवन को किस दृष्टिकोण के साथ देखते हैं, कैसा जीवन जीते हैं। और आप सबसे गुजारिश है कि जब कभी आपको ऐसा लगता है कि आप पहाड़ों में, विशेषकर उत्तराखंड आना चाहते हैं, आप ऋषिकेश देवी म्यूज़िक आश्रम में ज़रूर आएँ और देखें कि एक पिता की परिकल्पना ने कितना सुंदर रूप लिया है और उनके बच्चों ने इसको कितनी अच्छी तरह से एक साधना स्थली के रूप में विकसित किया है। तो दोस्तों, फॉदर्स डे पे विशेष मुलाकात एक विशेष पिता के साथ। मुझे उम्मीद है ये एपिसोड आपको हमेशा की तरह बहुत पसंद आएगा। आपका बहुत आभार सर कि आपने अपना वक्त हमें दिया। हम उम्मीद करते हैं कि आपसे आगे भी इस तरह की मुलाकातें होती रहेंगी। आ, आप दर्शकों को अगर फिर से एक बार कोई संदेश देना चाहें तो आपका स्वागत है।
ये संदेश क्या देना है, संगीत देश संदेश यही देना है कि प्रेम और सहयोग और शांति दुनिया में और बढ़े, इसमें आप योगदान करें। और मैं आप सभी को धन्यवाद दूंगा, आप मेरे को जो लोग भी मेरे को सुना, और साथ ही साथ रंजीता जी को भी मैं, सॉरी रंजीता जी को भी मैं विशेष रूप से धन्यवाद देता हूँ कि इतना साहित्यिक अंदाज, इतने साहित्यिक अंदाज में इन्होंने अपनी, अपने सवालों को रखा कि मैं कभी-कभी थोड़ा सा आ, मैं भी सोच में पड़ जाता था। बहुत उम्दा प्रश्नों को इन्होंने पूछा, इनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और इनका भी जो चैनल है उसको आप लोग सब्सक्राइब करेंगे।
जी, बहुत शुक्रिया। तो Kavi Kumbh और खबरी डॉट कॉम की ओर से फॉदर्स डे पे विशेष आभार एक बहुत ही गर्वित पिता डॉक्टर प्रमोद कुमार जी को। उम्मीद है आप सब हमारे साथ बने रहेंगे, हमेशा आपका प्यार मिलता रहेगा। तो देखिए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और अपनी प्रतिक्रियाएं ज़रूर दीजिए कि हम आपके साथ फिर मिल सके बात मुलाकात के किसी अगले एपिसोड में। शुक्रिया। मैं रंजीता सिंह फलक।